जम्मो कश्मीर में बीजेपी सरकार बनाने के लिए जोर लगा रही है पाती राजिपाल को 31 विधाइकों के समर्थन के चिठ्थी सौपने वाली है हलाकि राजिपाल ने बीजेपी और पीडीपी दोनों को सरकार बनाने पर अपने अपने प्रस्ताव भेजने को कहा है पीडीपी बाजी मार ले जाएगी सारे दल सरकार गठन को लेकर राजनेतिक जोड़ घटाव में जुट गए राजपाल एनन वहरा ने बीजेपी और पिपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानि पीडीपी को चिठी लिखकर सरकार गठन के लिए अपने अपने प्रस्ताव भेजने को कहा बीजेपी के मताबिक उससे छे निर्दली उमीदवारों का समर्थन हासिल है बीजेपी के पास खुद 25 विधायक हैं ऐसे में निर्दली के समर्थन के बाद उसकी ताकत 31 हो जाती है बीजेपी 31 विधायकों के समर्थन और अपने वोट प्रतीशत को आधार बना कर दावा पेश करेगी देखे बाचीत हो रही है दोनों दलों से बात हो रही है लेकिन अभी तक कोई बात नहीं पाई है लेकिन मेरे हिसाब से अगर हमें जम्मू और स्रिनगर वैली को बैलन्स करना है जो दूरियां है तो PDP और BJP को साथ पे आ जाना चाहिए चाहे उनकी सीटे कितनी है और हमारी कितनी है एक बैलन्स गाउमेट बनाना जल से जल बहुत जादा ज़रूरी है BJP जमू कश्मीर में सरकार बनाने के सपने देख रही है उसे एक भरोसे मन साथी की ज़रूरत है लेकिन यहाँ जंग सरकार में नंबर वन होने की है BJP को PDP ने साथ संकेत दे दिये करार तभी होगा जब मुखे मंत्री की कुर्सी उसके खाते में पूरे 6 साल के लिए आएगी अनुच्छे 370 पर कोई बाचीत नहीं होगी Common Civil Code पर भी BJP कोई चर्चा नहीं करे हमारा जो भी कुछ होगा वो एक issue based होगा असूलों की बुनियाद पर होगा ऐसे असूल जिस पर वो भी राजी हो जो भी हमारे partners बने वो भी राजी हो हम भी राजी हो और जो रियासत जम्मु कश्मीर की मजमुई फला वो बहबूत के लिए बेहतर होगा मजमुही तो वो ही उस किसम की सरकार की मतला वी जेपी का खेल बिगाणिर में कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफर साफ है यह प्रस्ताव सिर्फ बी जेपी को राजी की सत्ता से दूर रखने की कोशिश के मद्लösर भीजा गया हाला कि PDP ने National Conference के मौखिक प्रस्ताव को खारच कर दिया कुल मिला कर घाटी में BJP और PDP के बीच बाचीच चल रही है अश्रफवानी, श्रीनगर, आज तक